ये एपिसोड बहुत ज़्यादा disturbing, बहुत बड़े ट्विस्ट से भरा हुआ, सो मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप उस ट्विस्ट को पकड़ पाएं। बट आप भी कहीं हाइकिंग पर जाने का प्लान बनाइए, अपने साथ इस लाइक बटन को अपने बैग के अंदर डालकर जरूर लेकर जाएं, वहां अपना कैंप लगाएं, साइड में एक छोटा सा कैंप इस लाइक बटन का भी लगा दें क्योंकि आपको इसका बहुत अच्छे से ख्याल रखना है। साथ ही सब्सक्राइब बटन के ऊपर भी क्लिक कर दें, कमेंट्स में पिक में लिख दें लेट्स डाइव इन। इस केस को समझने के लिए हमें अमेरिका के वेस्टर्न Virginia में बने हुए Dismal Creek नाम के इस जंगली और पहाड़ी इलाके में जाना होगा। और दिन था 6 मई 2008 का, जब शाम के टाइम पर रिकी विलियम्स नाम के इस बंदे ने Dismal Creek के बिल्कुल बराबर में ही बहने वाली नदी के बिल्कुल पास में अपना एक कैंप लगाया और साइड में बहने वाली उसी नदी में अपना मछली पकड़ने वाला तार फेंक कर इंतजार करने लगा कि कब इसके अंदर मछली फंसेगी और कब वो उसे पकाकर खाएगा। साथ में उसका डॉग भी उसके साइड में ही बैठा हुआ था और दोनों बहुत ज़्यादा भूखे, दोनों बहुत बेसब्री से वेट कर रहे थे कि कब इसके अंदर मछली फंसे और वो रात का खाने का जुगाड़ कर सके। बट पिछले आधे घंटे से उनके तार के अंदर कोई हलचल नहीं हुई, मतलब कोई भी मछली उनको नहीं मिली, जिससे ऑब्वियसली रिकी बहुत ज़्यादा परेशान। वैसे तो रिकी को इस तरीके के इलाके में रहने का बहुत तगड़ा एक्सपीरियंस, बहुत लंबे टाइम से वो इस तरीके की हाइकिंग करता आया है। और Dismal Creek जो कि Appalachian Trail के ऊपर बना हुआ है, ये ट्रेल तकरीबन 2200 किलोमीटर लंबी और ये ट्रेल पूरी दुनिया में इतनी ज़्यादा फेमस है कि दुनिया का कोई भी हाइकर हो वो एक ना एक बार इस Appalachian Trail के ऊपर हाइकिंग करना जरूर चाहेगा, अपनी जिंदगी का वो सपना पूरा जरूर करेगा। और इसी हाइकिंग ट्रेल के ऊपर Dismal Creek के ऊपर ये रिकी विलियम्स बैठा हुआ था और इसको इस हाइकिंग ट्रेल का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। और अब की बार भी ये काफी हफ्तों से इसी Appalachian Trail के ऊपर अपनी हाइकिंग कर रहा था। बट फाइनली इसकी फूड सप्लाई खत्म हुई और Dismal Creek के बिल्कुल बराबर में ही ये अपना कैंप लगाकर इंतजार करने लगा कि क्या पता उसको कहीं यहाँ से मछली वगैरह मिल जाए और आगे के खाने का उसका जुगाड़ हो जाए। इसके अलावा इस Appalachian Trail के ऊपर चढ़ने वाले हर हाइकर का एक आपस में सीक्रेट कोड है और वो सीक्रेट कोड ये है कि अगर आप इस Appalachian Trail के ऊपर हाइकिंग कर रहे हैं और आपको कोई सामने से दूसरा हाइकर आता हुआ मिल जाए या फिर दूसरा हाइकर जाता हुआ मिल जाए और आपको लगे कि उस हाइकर को आपकी जरूरत है तो आपको उसकी मदद करनी पड़ेगी, चाहे आप किन्हीं भी हालातों में हो आपको उसकी मदद करनी पड़ेगी, आपको उसे प्यार से ग्रीट करना पड़ेगा, क्योंकि इसी Appalachian Trail के ऊपर ये बिल्कुल एक रूल बना रखा है कि आप एक दूसरे की मदद करेंगे, आप एक दूसरे का साथ निभाएंगे, चाहे वो आपके लिए अननोन ही क्यों ना हो। अब रिकी खुद भी इसी इंतजार में था कि या तो कोई हाइकर्स का झुंड या फिर कोई सिंगल हाइकर कोई तो आए इस Appalachian Trail को क्रॉस करते हुए यहां से जाए और हो सकता है वो मेरी मदद भी कर दे, उसके पास खाना पीना होगा और मैं आराम से उसे खाना पीना लेकर अपने कुछ और दिन यहां पर आराम से बिता लूंगा। और यही बात सोचते सोचते उसने काफी बार अपनी मछली वाला तार वापस नदी के अंदर फेंका, बट उसके मछली के जाल के अंदर कोई भी मछली नहीं फंसी, उसका डॉग भी परेशान, वो खुद भी परेशान। तकरीबन आधा घंटा और निकल गया। शाम के तकरीबन पौने सात बजे के आसपास का टाइम हो चुका था। उसके साइड में बैठा हुआ डॉग वो एकदम से इधर उधर इधर उधर बहुत बेचैनी से घूमने लगा। जैसे ये चीज़ रिकी ने नोटिस करी, रिकी को भी अब कुछ कुछ आवाज़ें सुनाई देने लगी कि हाँ नीचे से चढ़ता चढ़ता कोई व्यक्ति ऊपर आ रहा है। अब ऑब्वियसली ये चीज़ देखकर रिकी के माइंड में दो थॉट्स आए। एक, हो सकता है कोई हाइकर हो और वो उसकी मदद यहाँ से जाते जाते कर दे, या फिर दूसरी बात कि क्या पता कोई खतरा उसके पास धीरे धीरे चल कर आ रहा हो। अब आप खुद सोच कर देखिए, चौवन साल का व्यक्ति अकेला, भूखा, प्यासा, बिल्कुल वो दुबला पतला हो चुका था क्योंकि काफी दिनों से उसने सही से खाना नहीं खाया। अब ऑब्वियसली ऐसे टाइम में वो बहुत ईजी सा शिकार बन सकता है किसी के लिए भी। अब जैसे ये माइंड में थॉट्स रिकी के आए, रिकी के माइंड में भी अब टेंशन होने लगी कि जिस भी व्यक्ति की आवाज ये ऊपर चलने की आ रही है, ये क्या पता उसके लिए कोई खतरा ना हो। अब वैसे तो पूरी दुनिया के अंदर इस Appalachian Trail को बहुत सेफ समझा जाता है हाइकिंग करने के लिए, बट पिछले कुछ टाइम से, पिछले कुछ दशकों के अंदर इसी Appalachian Trail के ऊपर काफी सारे मर्डर्स भी हुए हैं, जिनके अंदर या तो हाइकर्स की लाश भी नहीं मिलती, अगर मिलती है तो वो कटी फटी, उनको गोली वगैरह मारी हुई, उनको चाकू वगैरह मारे हुए। और इनफैक्ट जिस जगह पर रिकी उस टाइम पर Dismal Creek में वो फिशिंग कर रहा था, मछली पकड़ रहा था, उसके जस्ट दो किलोमीटर दूरी से भी कम इलाके के अंदर पहले भी मर्डर्स हो चुके हैं। ये बात रिकी को बहुत अच्छे से पता थी, बट उसके कल्प्रिट को पकड़ लिया गया था और बाद में उसको सजा भी दे दी गई। तभी वो जो आवाज रिकी को ऊपर चढ़ने की एक व्यक्ति की आ रही थी, वो आवाज धीरे धीरे और ज़्यादा पास आई और तब रिकी ने अपना मुंह घुमाकर पीछे झाड़ियों की तरफ देखा जहां से वो आवाज आ रही थी, और तभी एक आदमी उन झाड़ियों से बाहर निकलकर रिकी के सामने आ खड़ा हुआ। पहले तो कुछ सेकंड्स दोनों व्यक्तियों ने एक दूसरे को आमने सामने देखा और तब रिकी ने उसको ग्रीट किया और सामने से उस व्यक्ति ने भी रिकी को हाय बोला। ये चीज़ देखकर रिकी को बहुत ज़्यादा कंफर्ट महसूस हुआ कि हाँ, ये बंदा उसके लिए कोई खतरा नहीं है। दोनों ने एक दूसरे से हंसकर बातें करी और जो बंदा वहां से निकल कर आया था उसका नाम Scott Johnston, जिसकी उम्र तकरीबन इकतीस साल की थी। और उन दोनों ने जब आमने सामने देखा तो रिकी ने उसे सामने से पूछ लिया कि क्या तुम्हारे पास खाना पीना है मेरे लिए, क्योंकि मुझे यहाँ पर कोई भी मछली नहीं मिल रही और जो मेरी सप्लाईज थी वो बिल्कुल खत्म हो चुकी हैं। सामने से स्कॉट ने कहा कि ऑब्वियसली आप मेरे से खाना पीना ले सकते हैं। स्कॉट ने अपने बैग से निकालकर काफ़ी सारी एनर्जी बार्स, काफ़ी सारी मछलियां भी जो वो खुद पकड़ कर लेकर आया था, वो सारी की सारी रिकी को दे दी और कहा कि लो तुम इससे आराम से एंजॉय कर सकते हो। दूसरी तरफ स्कॉट ने यह भी कहा कि मैं भी तुम्हारी तरह पास ही के एक दूसरे इलाके में अपने दोस्त के साथ हाइकिंग करने के लिए आया हुआ हूं और हमने वहीं पर कैंप लगा रखा है। मेरा दोस्त वहीं पर खाने की तैयारी कर रहा है और जब तक खाना बने मैं आसपास के एरिया को एक्सप्लोर कर रहा हूं। जिसके बाद रिकी ने भी काफी ज्यादा अच्छे तरीके से स्कॉट से बातें करी और स्कॉट को अपने पास बुलाया, अपने साथ एक और कुर्सी पर बैठाया साइड में ही। अब दोनों लोग मिलकर उसी सामने बह रही नदी के अंदर अपने अपने जाल डालकर फिशिंग कर रहे थे, अपने अपनी तार उन्होंने फेंकी। बट स्कॉट ने रिकी से कहा कि देखो जो तुमने चारा इसके ऊपर लगा रखा है वो काफी ज्यादा पुराना हो चुका है, खराब हो चुका है, मछलियां इससे दूर भागेंगी, क्यों ना मैं जो नया चारा मेरे बैग के अंदर लेकर आया हूं उस चारे से मछलियां पकड़ें। तो दोनों ने अपनी फिशिंग लाइन वापस खींची, उसके अंदर नया चारा डाला और दोबारा से दोनों ने अपनी फिशिंग लाइन नदी के अंदर डाली और अब काफी सारी मछलियां इन दोनों के जाल के अंदर फंस चुकी थी। काफ़ी सारी मछलियाँ इन्होंने अपनी बाल्टी के अंदर इकट्ठा करी और फाइनली अब यहाँ से जाने का टाइम हो चुका था। बट जाने से पहले स्कॉट ने रिकी से कहा कि अगर तुम चाहो तो तुम हमारे साथ रात के डिनर पर आ सकते हो, तुम हमें ज्वाइन कर सकते हो। अब रिमेंबर, रिकी के पास पहले ही खाना पीना नहीं है, वो पहले ही भूखा है, काफ़ी दिनों से उसकी सप्लाईज खत्म हो चुकी है, उसका डॉग भी भूखा है। अब ऑब्वियसली रिकी ने इस मौके को गंवाना जरूरी नहीं समझा, उसने तुरंत हाँ कर दी कि ये तो बहुत अच्छा आइडिया है, मैं तुम लोगों के साथ मिलकर आराम से रात का खाना खा पाऊंगा, अच्छे से पेट भर के अपनी रात निकाल पाऊंगा। ये बात सुनकर स्कॉट को भी बहुत अच्छा लगा। स्कॉट उसका हाथ पकड़कर अपने साथ नीचे की तरफ लेकर जाने लगा, जहां उन्होंने बीच में अपना कैंप लगा रखा था। अब रास्ते में ही जाते जाते स्कॉट, जिसने अपना मछली पकड़ने वाला वो डंडा अपने बैग में ऊपर की तरफ लटका रखा था, अब जाते जाते रास्ते में उसका वो डंडा जिसके ऊपर वो काफ़ी सारी रस्सी भी ऊपर लपेटी हुई थी, वो रस्सी एक पेड़ के अंदर उलझ चुकी थी। अब बेचारा स्कॉट उसको छुड़वाने की कोशिश करने लगा, रिकी उसकी मदद भी कर रहा है, बट वो बाहर निकलने का नाम ही नहीं ले रही। जिसके बाद स्कॉट ने कहा रिकी को, एक काम करो, तुम इस रास्ते पर बिल्कुल स्ट्रेट जाओ, वहां एक बहुत खुला सा इलाका आएगा, वहीं पर हमने कैंप लगा रखा है, वहां तुमको मेरा दोस्त मिल जाएगा, मैं रस्सी छुड़वा कर तुरंत वहां पहुंचता हूं, तुम भी वहां पहुंचो। ये बात सुनकर ऑब्वियसली रिकी ने उसको मना नहीं किया, उसने अपना बैग और अपना डॉग साथ में लिया और उसी रास्ते पर आगे की तरफ निकलने लगे। अब जैसे ही रिकी चलते चलते अपने डॉग के साथ उस क्लियरिंग वाले इलाके में पहुंचा, सामने उसने जो देखा वो सच में बहुत हैरान कर देने वाला था। जी हाँ, बीच में आग जल रही थी और उस आग के पास एक बहुत ही हट्टा कट्टा मोटा ताजा व्यक्ति उस आग की देखभाल कर रहा था, उसके ऊपर अपना खाने वगैरह की तैयारी कर रहा था। अब जैसे उस सामने वाले व्यक्ति ने दो व्यक्तियों के आने की आवाज सुनी, मतलब कि एक डॉग और एक रिकी खुद की, अब वो सामने वाला व्यक्ति तो रिकी को नहीं जानता। अब जैसे ही उस आदमी ने, उस मोटे ताजे व्यक्ति ने पीछे घूम कर देखा और सामने एक अननोन बंदा वहां खड़ा हुआ है अपने डॉग के साथ, ऑब्वियसली उस आदमी को अपने लिए खतरा महसूस हुआ। उसने एक बहुत बड़ी लकड़ी का टुकड़ा उठाया और सामने खड़े रिकी की तरफ इशारा करने लगा, हाँ भी बता क्या बीमारी है। दूसरी तरफ रिकी ने कहा अपने हाथ ऊपर करके, नहीं नहीं नहीं, मुझे स्कॉट ने यहाँ पर भेजा है, स्कॉट तुम्हारा दोस्त वो पीछे अभी आ रहा है, मुझे उसने यहाँ पर भेजा है और आज की रात हम सभी साथ रुकने वाले हैं, मुझे यहाँ पर खाने के लिए बुलाया है। अब जैसे ये बात उसने पूरी करी, पीछे से स्कॉट भी अपनी वो डंडी छुड़वा कर रिकी के पास पहुंचा और जाकर उसने अपने दोस्त को बताया कि चिंता मत करो, ये मेरा ही दोस्त है रिकी और इसको मैं ही अपने साथ खाने पर बुला कर लाया हूँ। ये बात जैसे ही स्कॉट के फ्रेंड शॉन ने सुनी, उसने फाइनली अपने वो लकड़ी का टुकड़ा नीचे की तरफ रखा और दूसरी तरफ धक्के से ही सही बट रिकी से हाथ मिलाया, उसको अपनी तरफ बुलाया, दोनों ने गले लगे और जाकर रिकी को एक साइड में बैठने के लिए जगह दे दी और रिकी अब आराम से वहां पर बैठ चुका था अपने डॉग को साइड में रख के। अब सामने स्कॉट और शॉन दोनों आग के ऊपर अपना काम कर रहे थे, तो रात के खाने की तैयारी कर रहे थे। बट ये चीज देखकर रिकी को थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील भी हुआ। क्यों? क्योंकि सामने मौजूद शॉन, स्कॉट का फ्रेंड शॉन, वो काफी ज्यादा गुस्सा हो चुका था एक नए अनजाने मेहमान को अपने बीच में देखकर। ऑब्वियसली ये चीज रिकी फील कर चुका था, बट उसका दोस्त स्कॉट जिसके बार बार फोर्स करने पर वो यहाँ पर बैठा हुआ था। अब दूसरी तरफ रिकी को ये भी था कि हाँ उसके पास तो खाना है ही नहीं, अगर वो यहाँ से भी चला जाएगा तो दोबारा से उसे मछलियाँ पकड़नी पड़ेगी, पकाना पड़ेगा, अब भूख उसको वैसे ही लगी हुई है, तो इसीलिए वो अपने आराम से मुंह छोटा सा मुंह लटका कर उसी कुर्सी के ऊपर बैठा रहा, दोनों को देखता रहा कि सामने शॉन और स्कॉट आखिर क्या करते हैं, कैसे उसको खाना खिलाते हैं। आग सही से जलाने के बाद, मसाला वगैरह तैयार करने के बाद फाइनली स्कॉट ने शॉन को वो बाल्टी दी जिसके अंदर वो बहुत सारी मछलियां पकड़ कर लाए थे और एक एक करके शॉन ने उस मछलियों को काटना शुरू कर दिया और अब शॉन और स्कॉट दोनों मिलकर मछलियों के अंदर से वो हड्डियां निकालने लगे, कांटे निकालने लगे। अब ये चीज़ सामने बैठा हुआ रिकी आराम से देख रहा है। अब उसको बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील भी हो रहा है। क्यों? क्योंकि ये दोनों व्यक्ति सामने बैठे हुए उसको इग्नोर कर रहे हैं, उससे कुछ भी खास बातचीत नहीं कर रहे। और इसी अनकंफर्टेबलनेस को फील करते हुए रिकी ने सामने से शॉन को कहा कि शॉन, अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं भी तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ इसके अंदर से ये कांटे वगैरह निकालने के लिए, हड्डियां वगैरह निकालने के लिए। हमारा काम भी जल्दी हो जाएगा, हमारा खाना जल्दी बन जाएगा और हम बहुत जल्दी उसको खा पाएंगे। बट सामने से शॉन ने उस चीज़ का कोई रिप्लाई नहीं किया। इनफैक्ट रिप्लाई करने की बजाय शॉन वहां से उठा, सीधा अपनी जीप के पास गया जहां पर दोनों की जीप खड़ी थी, शॉन और स्कॉट दोनों की, एक की जीप एक की वो मिनी ट्रक सा खड़ा था। वो अपनी जीप पर जाकर सीधा उसका दरवाजा खोला, इग्निशन के अंदर चाबी लगाई और बहुत जोर जोर से वहां का हिप हॉप म्यूजिक उसने स्टार्ट किया और बहुत जोर जोर से बजाने लगा। अब आप ध्यान रखिए, Appalachian Trail के अंदर लोग इसलिए जाते हैं ताकि वो बहुत ज़्यादा शांति को फील कर सकें, इस शहरी भीड़ भाड़ को, शोर शराबे को छोड़कर वहां कुछ शांति के पल बिता सकें, इसलिए तो वहां पर लोग जाते हैं एंजॉय करने के लिए। बट यहां पर भी आकर हिप हॉप म्यूजिक सुनना रिकी को ऑब्वियसली ये चीज़ बहुत ज़्यादा अजीब लगी। उसको फील हो रहा था कि नहीं, ये दोनों व्यक्ति कुछ ना कुछ गड़बड़ हैं, ये बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है, क्योंकि लोग यहाँ पर शांति को महसूस करने आते हैं, बट ये तो यहाँ पर भी आकर धूम धड़ाका कर रहे हैं। बट रिकी ऑब्वियसली अब भी फाइनली कुछ नहीं बोल सकता क्योंकि उसको सामने मछलियाँ दिख रही हैं और इसको ये मछलियाँ खानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। उसने बहुत लंबे टाइम से खाना नहीं खाया, उसका डॉग भी भूखा है। वो फाइनली चुपचाप सामने देखता रहा कि शॉन और स्कॉट दोनों क्या करते हैं, दोनों तेज़ तेज़ गाने सुन रहे हैं, उसका डॉग भी साइड में बैठा हुआ है। जस्ट वो देखने लगा कि आखिर अब आगे क्या होता है। जब दोबारा से शॉन वापस आकर उन्हीं मछलियों के अंदर से कांटे निकालने लगा तो दोबारा से रिकी ने इन दोनों व्यक्तियों से पूछा, दोनों लड़कों से पूछा कि अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं भी तुम्हारी हेल्प कर सकता हूं इसके अंदर से कांटे वगैरह निकालने के लिए। बट दोनों ने कोई रिप्लाई नहीं किया। इतनी बेइज्जती हो चुकी थी भाई, मैं तो ना सहता, मैं तो वहां से उठकर चला जाता। खैर बट रिकी ये सह रहा था बेचारा क्योंकि उसको वहां खाने की ज़रूरत थी, फिर भी वो वहां पर बैठा रहा। इन दोनों ने कोई रिप्लाई नहीं दिया। दोनों की फाइनली वो मछलियाँ पूरी हो चुकी थी, उसके अंदर से कांटे वगैरह निकाल कर उन्होंने उसको वही सलाई के अंदर चढ़ाया, वो जो डंडी होती है, छड़ी सी होती है, उसके अंदर चढ़ाकर ऊपर उसको भूनने लगे आग के ऊपर रखकर। और फाइनली अब खाना रेडी हो चुका था। सभी मिलकर अब अपनी अपनी प्लेट के अंदर वो खाना खा रहे थे। डॉग को भी अलग से मछलियाँ दी गई। रिकी भी बहुत चाव से जो मछलियां पकड़कर वो लाए थे उनको खाने लगा। मछलियां खाते खाते रिकी थोड़ा और ज़्यादा कंफर्ट हो गया इन दोनों लड़कों के साथ। उसने खुद ही सामने से बोलना शुरू कर दिया कि मैं यहाँ पर बहुत लंबे टाइम से आता रहा हूँ, बहुत पुराने मेरे इस Appalachian Trail के साथ संबंध हैं, कभी कभी तो मैं यहाँ पर अकेले ही महीनों महीनों बिता देता हूँ, मुझे किसी की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, बट अब की बार मेरे साथ ये दिक्कत हो रही है, मेरे पास खाने की कमी हो चुकी है, वरना मुझे यहाँ पर किसी की भी ज़रूरत नहीं है। अब रिकी तो दूसरी तरफ बैठकर बोले जा रहा था, बोले जा रहा था, शॉन और स्कॉट को अपनी बातें बता रहा था, अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बता रहा था, बट शॉन और स्कॉट दोनों को ही कुछ खास इंटरेस्ट नहीं था उसकी बातें सुनने में। वो अपनी मछली के ऊपर ध्यान दे रहे थे। भाई अगेन इतनी बड़ी बेइज्जती मैं तो ना सहता, मैं तो वहां से उठकर चला जाता। खैर दोबारा से रिकी को वहां थाली में पड़ी हुई मछलियां दिख रही थी, उसने फटाफट फटाफट उन मछलियों को निपटाना शुरू किया। अब फाइनली तीनों का खाना कंप्लीट हुआ।
डॉग ने भी अपना खाना कंप्लीट किया और अब टाइम था अपने अपने कैंप में वापस जाने का। रिकी ने दोनों से हैंडशेक किया, उनको थैंक्स बोला इस डिनर के लिए और फाइनली अब रिकी और उसका डॉग निकल चुके थे। बट जैसे ही रिकी और अपने डॉग के साथ उस क्लियरिंग को क्रॉस करते हुए वापस में जंगल के अंदर कदम रखने वाला था, उस पॉइंट पर यहाँ इस जगह पर दो चीजें बहुत तेजी के साथ हुई। पहली, रिकी बहुत तेजी से पीछे की तरफ मुड़ा और दूसरी, यहाँ एक बहुत तेज धमाका हुआ जो जंगल के अंदर बहुत दूर तक गूंजा होगा। इस इंसिडेंट के तकरीबन आधे घंटे बाद यहाँ से तकरीबन चार मील दूर एक छोटा सा कस्बा और उस कस्बे के अंदर सबसे पहला घर जिसके अंदर दो महिलाएं रह रही थी, उस घर के दरवाजे पर एकदम से बहुत जोर जोर से खट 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 की आवाजें सुनाई दी अंदर दोनों महिलाओं को। वो महिलाएं अंदर अपने खाने की तैयारी कर रही थी, बट जैसे ही उन दोनों महिलाओं ने इस तरीके से बहुत जोर से खट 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 की आवाजें सुनाई दी, वो समझ चुकी थी कि कोई बहुत जोर से दरवाजा पीट रहा है। एक, एक महिला उठकर तुरंत अपने लैंडलाइन पर गई और दूसरी महिला ने उसको कहा कि मैं जाकर दरवाजा खोलती हूं, तुम लैंडलाइन को पकड़ कर रखना, अगर कुछ भी दिक्कत हुई तो मैं तुम्हें इशारा कर दूंगी, तुम तुरंत पुलिस वालों को फोन कर देना। ये चीज देखकर दूसरी महिला उठकर सीधा लैंडलाइन पर गई, पहली वाली सीधा अपने दरवाजे पर गई और उसने बहुत धीरे से अपने मेन गेट को खोला और सामने जो उसने देखा लिटरली वो वहीं पर बेहोश होने वाली थी। क्यों? क्योंकि सामने एक व्यक्ति पूरे तरीके से ऊपर से लेकर नीचे तक खून में लथपथ, ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने इस व्यक्ति को उठाकर खून से भरे हुए ड्रम में दो तीन बार डुबो कर बाहर निकाला हो, ऊपर से लेकर नीचे तक खून में। और सामने खड़ा हुआ वो व्यक्ति अपने गले को दोनों तरफ से बहुत जोर से दबा कर रखे हुए है। वो सामने उस महिला को बता रहा है कि प्लीज जल्दी से जल्दी हेल्प का जुगाड़ करो, जल्दी से जल्दी पुलिस वालों को कॉल करो, यहाँ पर मुझे हेल्प चाहिए है। और जस्ट वो ये चीज़ बोलकर नीचे गिर गया। ये चीज़ देखते ही सामने खड़ी उस महिला ने तुरंत आवाज़ लगाई कि जल्दी से पुलिस वालों को फ़ोन करो, यहाँ पर मदद की ज़रूरत है। दूसरी तरफ उस लैंडलाइन वाली महिला ने पुलिस वालों को फ़ोन किया और तकरीबन पंद्रह मिनटों के अंदर पुलिस वालों के साथ साथ एम्बुलेंस भी यहाँ पर पहुंच चुकी थी। और अब पुलिस वाले इस आदमी की जांच करने लगे जो अब इस दरवाजे के ऊपर पड़ा हुआ था, लगभग लगभग अधमरी हालातों के अंदर। पुलिस वालों ने तुरंत ही डॉक्टर्स के साथ मिलकर इस खून से लथपथ व्यक्ति को उठाकर एम्बुलेंस के अंदर लोड करवाया। और अब फाइनली पुलिस वाले उस महिला के पास गए जिसके सामने पहली बार ये आदमी आया था उसकी पहचान जानने के लिए। बट उस महिला ने कहा कि देखिए मैं भी नहीं जानती एक आदमी कौन है, जस्ट इसने हमारे दरवाजे को बहुत जोर जोर से पीटा और तभी मैं यहाँ पर आई सामने खोलने के लिए, बट इसने नीचे गिरने से पहले Dismal Creek का नाम लिया था और उसके बाद ये बेहोश हो गया या फिर मर गया, मुझे नहीं पता। अब बस इसने Dismal Creek का नाम लिया है तो वो भी मैंने आपको बता दिया। अब आगे आप देख लीजिए ये कौन है या फिर इसका Dismal Creek के साथ क्या संबंध है। अब जैसी ये चीज़ पुलिस वालों ने सुनी, पुलिस वालों के लिए भी ये हैरानी वाली बात थी। क्यों? क्योंकि यहाँ से तकरीबन चार मील दूर Dismal Creek से कोई व्यक्ति इस हालातों में क्यों आएगा और उसका नाम क्यों लेगा। जिसके बाद फाइनली पुलिस वालों ने फैसला किया कि क्यों ना हम भी Dismal Creek के अंदर ही जाकर देखते हैं कि आखिर वहां पर क्या भसड़ मची हुई है, वहां पर क्या बीमारी है। पुलिस वाले अपनी गाड़ी लेकर उसी Dismal Creek वाले रास्ते के ऊपर अपनी गाड़ी धीरे धीरे चलाने लगे। अब वो ऊंचाई वाला रास्ता था, अब ऑब्वियसली उनकी गाड़ी धीरे धीरे चल रही थी, बट एक पॉइंट पर आकर उन्होंने देखा कि सामने से एक ट्रक बहुत तेजी से, एक मिनी ट्रक बहुत तेजी से उनकी तरफ आ रहा है, जिसके बाद ऑब्वियसली रात का टाइम हो रखा था, तो पुलिस वालों ने अपनी लाल बत्ती भी ऑन करी, अपना गाड़ी का सायरन चाव चाव बजाने लगे, वो अपने जो डीपर से उनको देने लगे कि ताकि सामने वाला ट्रक जो आ रहा है वो अपनी स्पीड कम कर ले और वो आराम से साइड से निकल जाए। बट इतना कुछ करने के बाद भी सामने से आ रहे उस ट्रक ने अपनी स्पीड कम नहीं करी, वो बहुत तेजी से पुलिस वालों की गाड़ी की तरफ आने लगा। अब ये चीज ऑब्वियसली पुलिस वालों के लिए भी बहुत डरा देने वाली थी। उन्होंने अब अपनी गाड़ी थोड़ी सी साइड में ली और जैसे ही वो ट्रक और ज्यादा पास आया, बट ये जो रास्ता जिसके ऊपर वो चल रहे थे, रास्ता इतना ही चौड़ा था कि या तो एक गाड़ी आ सकती है या फिर एक गाड़ी जा सकती है, दो चीजें एक साथ यहां पर खड़ी हो ही नहीं सकती। अब ऑब्वियसली पुलिस वालों ने अपनी गाड़ी थोड़ी सी दबाई है, थोड़ी सा रास्ता अब उसको मिल गया था, बट इतना रास्ता नहीं था कि वो ट्रक वहां से निकल सके। वो ट्रक बहुत तेजी से पुलिस वालों के पास आया और पुलिस वालों के पास आते ही जैसे ही उस ट्रक ने थोड़ा सा कट लिया इन गाड़ी, इस गाड़ी को क्रॉस करने के लिए, उसी टाइम पर वो ट्रक साइड में ही मौजूद खाई के अंदर जा गिरा और बहुत बार पलटते हुए सीधा नीचे जाकर पेड़ों में अटक गया। यह एक्सीडेंट होते ही पुलिस वाले अपनी गाड़ी से उतरे और सीधा उसी नीचे खाई की तरफ गए जहां पर वो ट्रक का एक्सीडेंट हुआ था। वहां जाकर देखने लगे कि आखिर एक बीमारी क्या है, हमने तो इसको रास्ता भी दिया था, ये आराम से भी अपने ट्रक को निकाल सकता था, या फिर थोड़ा बहुत एडजस्ट हम और कर लेते, हम थोड़ी और गाड़ी को अपनी साइड में ले लेते। बट इस बाबूजी को तो नीचे जाने की बहुत ज़्यादा जल्दी थी। खैर जल्दी थी तो अब काफ़ी ज़्यादा नीचे पहुंच गया, क्या पता ऊपर भी पहुंच गया हो। खैर नीचे जाकर देखते हैं। पुलिस वाले सारे नीचे की तरफ गए, उस ट्रक का जाकर देखने लगे, बट चमत्कारिक रूप से इसका ड्राइवर अभी भी जिंदा था। और फाइनली इन पुलिस वालों ने सारे ट्रक को तोड़-फोड़ करके उस ड्राइवर को बाहर निकाला, एम्बुलेंस को कॉल किया और जल्द ही एक हेलीकॉप्टर वाली एम्बुलेंस वहां पहुंची। इस आदमी को उस हेलीकॉप्टर में लोड किया और वो हेलीकॉप्टर सीधा उस आदमी को लेकर हॉस्पिटल की तरफ उड़ चुका था। बट पुलिस वाले अभी भी इसके ट्रक के बारे में देख रहे थे कि आखिर ट्रक किसके नाम है, इस व्यक्ति की पहचान क्या है, ये कौन है, कहाँ से आया है, कहाँ जाएगा, ये सब कुछ जानकारी वो भी इस ट्रक से लेने वाले थे। पुलिस वालों के माइंड में एक शक ये भी था कि देखो ये व्यक्ति, ये जो ट्रक आ रहा था वो Dismal Creek की तरफ से आ रहा था और जो वो ब्लड वाला व्यक्ति, वो खून से लथपथ आदमी, उसने भी Dismal Creek का नाम लिया था। अब ये दोनों एक्सीडेंट, ये एक ट्रक वाला एक्सीडेंट और वो खून से लथपथ वाला व्यक्ति, ये दोनों आपस में कोई कनेक्ट तो नहीं दिख रहे, बट फिर भी पुलिस वालों को शक था कि कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन हो सकता है, क्योंकि उस व्यक्ति ने अधमरी हालत में जाने से पहले Dismal Creek का नाम लिया था और ये ट्रक Dismal Creek से आ रहा था। खैर पुलिस वालों ने उस ट्रक को वहीं छोड़ा, उसके अंदर पुलिस वालों को एक भी काम की चीज़ नहीं मिली। फाइनली पुलिस वाले वापस अपनी गाड़ी में बैठे और फाइनली चाव चाव करते हुए ऊपर की तरफ चढ़ने लगे, Dismal Creek की तरफ जाने लगे। फाइनली पुलिस वालों की गाड़ी Dismal Creek पर पहुंची। वहां से वो उतर कर चारों तरफ फैल चुके थे कुछ भी अजीब चीज ढूंढने के लिए, और बहुत देर तक ढूंढने के बाद फाइनली पुलिस वालों को एक कैंप साइट दिखाई दी। नहीं, ये वो वाली कैंप साइट नहीं थी जहां पर शॉन और स्कॉट रह रहे थे, जहां पर रिकी ने मिलकर खाना खाया था, ये दूसरी कैंप साइट थी। अब जैसे ही पुलिस वालों ने इस कैंप साइट को देखा, सभी पुलिस वाले इस कैंप साइट के ऊपर इकट्ठा हुए, इधर उधर देखने लगे, अपनी टॉर्च और अपनी बंदूक को एक साथ लेकर वो उस कैंप के पास जाने लगे, क्योंकि उनको लग रहा था कि हो सकता है कोई भी व्यक्ति इसके अंदर हो और वो उनको नुकसान पहुंचा दे। फाइनली अपनी टॉर्च और अपनी बंदूक को एक साथ लेकर वो उस कैंप के पास गए और जल्दी से उस कैंप का पर्दा हटाया, बट कैंप अंदर से खाली था। लेकिन इस कैंप के अंदर की चीज़ों की हालत देखकर पुलिस वाले समझ चुके थे कि जिस व्यक्ति ने भी ये कैंप लगाया था वो व्यक्ति एक अलग ही लेवल की भसड़ होगा। जी हाँ, अंदर से पुलिस वालों को सबसे पहले उसका पर्दा हटाते ही नीचे गद्दे के ऊपर तीस अलग-अलग तरह के अलग-अलग विंटेज चाकू दिखाई दिए जो हाथों से बनाए गए थे, जिनके ब्लेड को हाथों से तराशा गया था, जिनके हत्थे को हाथों से डिज़ाइन किया गया था। इस तरीके के ब्लेड पुलिस वालों ने सबसे पहली बार देखे थे। जैसे पुलिस वालों ने देखे, पुलिस वाले समझ चुके थे कि यहाँ कुछ बहुत बड़ी दिक्कत है। इसके अलावा और ज़रा छानबीन करने पर पुलिस वालों को एक पुलिस वालों का ही रेडियो चैटर मिला। जी हाँ, ये एक तरीके का रेडियो होता है जो सिर्फ पुलिस वालों की ही फ्रीक्वेंसीज को कैच करता है, ताकि जो भी व्यक्ति इस रेडियो को सुन रहा हो उसको पता लग सके कि आखिर कहाँ कहाँ पर पुलिस वाले हैं और वो आपस में क्या-क्या बातें कर रहे हैं। आपने देखा होगा कि किसी भी पीसीआर के अंदर वो वॉकी टॉकी लगा रहता है, वो एक रेंज से कनेक्टेड होते हैं, वो फ्रीक्वेंसी से कनेक्टेड होते हैं। अब ये व्यक्ति जिसके पास भी रेडियो होगा वो सुन सकता होगा कि आखिर पुलिस वाले आपस में क्या बात कर रहे हैं और उनका आगे का क्या प्लान है। खैर, इस रेडियो को भी उन्होंने अपने कब्जे में लिया, साथ ही एक टेप रिकॉर्डर और उसके अंदर एक कैसेट भी लगी हुई थी। पुलिस वालों ने उस टेप रिकॉर्डर को और कैसेट को भी अपने कब्जे में लिया और जल्दी से प्ले वाले बटन के ऊपर क्लिक किया और जैसे ही उन्होंने वो प्ले वाला बटन क्लिक किया, एक बहुत ही अजीब सी आवाज़ उस रेडियो के अंदर से बजने लगी। ये चीज़ देखते ही पुलिस वालों के दिमाग में कुछ और ही घूमने लगा। जी हाँ, वो आवाज़ इतनी ज़्यादा अजीब थी, ऐसा लग रहा था जैसे कोई जंगल के अंदर खड़े होकर चिल्ला रहा हो, भगवान को अपने पास बुला रहा हो, कुछ अजीब सा तंत्र मंत्र कर रहा हो। इसके अलावा इस कैंप के अंदर बहुत अलग-अलग तरीके के कपड़े मिले। किसी भी एक व्यक्ति के एक साइज के कपड़े नहीं, आदमियों के अलग, बच्चों के अलग, औरतों के अलग, लड़कियों के अलग, अंडर गारमेंट्स अलग, अपर गारमेंट्स अलग, सब कुछ अलग-अलग, वो भी अलग-अलग व्यक्तियों का। ऐसा कैसे हो सकता है? एक छोटा सा कैंप, इसके अंदर इतने सारे व्यक्ति कैसे रह सकते हैं? ये पुलिस वालों की समझ से बाहर था। इसके अलावा पुलिस वालों को इसी Appalachian Trail का एक मैप इसी कैंप के अंदर मिला और जब पुलिस वालों ने उस मैप को खोल कर देखा तो पुलिस वाले बहुत ज़्यादा हैरान। क्यों? क्योंकि वो मैप तो Appalachian Trail का था, बट उसके ऊपर जगह-जगह बहुत गहरे-गहरे सर्कल्स बनाए गए थे। पुलिस वालों को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सर्कल्स क्यों बनाए गए हैं, इनका मतलब क्या है इस मैप के ऊपर। बट इसमें से एक सर्कल Dismal Creek के ऊपर भी लगाया गया था, जहां पर ये पुलिस वाले एक्चुअल में अभी खड़े थे। इस सर्कल को देखते ही पुलिस वाले इधर-उधर देखने लगे कि आखिर इस सर्कल का कुछ मतलब निकलता है क्या, क्या कुछ खास पर्पज के लिए सर्कल यहाँ पर लगाया गया है। बट इन सबसे हटकर एक बहुत ही खास चीज पुलिस वालों को इसी कैंप से मिली और इस चीज को देखते ही पुलिस वाले समझ चुके थे कि आखिर इस Dismal Creek के अंदर क्या चल रहा है, क्योंकि सभी की सभी चीजें अब पुलिस वालों के सामने खुल चुकी थी। जी हाँ, ये एक पेपर का टुकड़ा था और ये पेपर कुछ और नहीं बल्कि एक बर्थ सर्टिफिकेट था। जैसे ही पुलिस वालों ने इस बर्थ सर्टिफिकेट के ऊपर नाम देखा तो उस नाम को पढ़कर पुलिस वालों के कान खड़े हो गए। क्यों? क्योंकि सभी पुलिस वाले इस नाम की पीछे पड़े हुए थे बहुत लंबे टाइम से, बट वो पुलिस वालों के हाथ ही नहीं चढ़ा। जी हाँ, ये नाम ही था जिससे सारे के सारे इवेंट्स कनेक्टेड थे। वो रिकी का एक्सप्लोजन सुनना, उसका पीछे मुड़कर देखना, वो ब्लडी मैन जो उस दरवाजे पर गया था उस औरत से मदद मांगने, वो ट्रक क्रैश जिसके अंदर वो आदमी बुरी तरीके से घायल हो गया था जिसको हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया, और ये Dismal Creek वाला कैंप साइट, ये सारी चीज़ें एक साथ आपस में कनेक्टेड थी। सो, कुछ घंटे पहले जब रिकी उस डिनर पार्टी से उठकर वापस अपने कैंप की तरफ जाने लगा और जैसे वो उस क्लियरिंग को क्रॉस करते हुए जंगल के अंदर पैर रखने वाला था, उसी टाइम पर वो पीछे की तरफ घूमा और सामने मौजूद शॉन और स्कॉट को देखने लगा, क्योंकि उन दोनों ने भी उस धमाके की आवाज़ सुनी थी। और उसके कुछ सेकंड्स बाद शॉन ने अपना हाथ उठाया और अपने मुंह को साफ करने लगा। एक्चुअल में उसके मुंह पर बहुत सारा खून लगा हुआ था और ये खून किसी और चीज़ से नहीं बल्कि उसके शरीर के ऊपर लगी हुई गोली से ही छींटे उसके मुंह के ऊपर आकर लगे थे। जी हाँ, रिकी ही था जिसने अपनी बंदूक उठाई जो कि वो अपने कंधे पर लाद कर लाया था। जंगल में ऑब्वियसली हाइकर अपने साथ हथियार लेकर चलते हैं और रिकी के पास भी बंदूक थी। खैर, जैसे ही वो अपनी क्लियरिंग की तरफ जा रहा था, वो उस जंगल के अंदर पैर रखने से पहले रुका, घूमा, अपनी बंदूक अपने कंधे से उतारी और सामने खड़े हुए शॉन और स्कॉट की तरफ अपनी बंदूक करी और शॉन के ऊपर सीधा ताना साधा। अब जैसे वो गोली जाकर सीधा शॉन के कंधे पर लगी, शॉन के कंधे से बहुत सारा खून निकल कर उसके मुंह पर लगा। शॉन ने अपना चेहरा पोंछा और बहुत तेजी से वो नीचे की तरफ जा गिरा। जैसे ये चीज स्कॉट ने देखी, स्कॉट बहुत जल्दी से जंगल के अंदर की तरफ भागने लगा बचने के लिए, खुद को बचाने के लिए। बट रिकी उसकी तरफ पीछे पड़ चुका था। रिकी ने भी पीछे से गोलियां चलानी शुरू करी और एक गोली जाकर सीधा उसके गले में लगी, एक गोली उसकी कमर में लगी। बट फिर भी स्कॉट रुका नहीं, वो जंगल में अंदर की तरफ भागता रहा। दूसरी तरफ शॉन जो अभी भी नीचे पड़ा हुआ है, हट्टा कट्टा शॉन पूरा बॉडी बिल्डर, वो अभी भी नीचे पड़ा हुआ था और जैसे रिकी ने उसको देखा उसकी तरफ गोली चलानी शुरू करी, बट एक और गोली जाकर उसके पेट में लगी। बट जैसे ही ये दूसरी गोली शॉन को लगी, शॉन के अंदर इतनी हिम्मत आई, अब ऑब्वियसली वो हट्टा कट्टा है, उसके अंदर इतनी हिम्मत आई, उसने खुद को बचाना जरूरी समझा। वो जस्ट बहुत तेजी से नीचे से खड़ा हुआ और सामने मौजूद रिकी को साइड में से धक्का देते हुए आगे की तरफ भागने लगा, अपने जीप की तरफ भागने लगा। वो तुरंत उस जीप के अंदर गया, बैठा वहां पर, उसके इग्निशन को स्टार्ट किया और वहां से बहुत तेजी से जीप निकालकर उसी रास्ते से होते हुए नीचे की तरफ जाने लगा। और नीचे जाते जाते बीच में ही स्कॉट, उसका दोस्त जो जंगल के अंदर से भागते हुए आ रहा था, उसको दिखा कि सामने स्कॉट खड़ा हुआ है, उसके भी गोली लगी है और वो भी बहुत जल्दी नीचे गिरने वाला है। बट शॉन ने जाकर अपनी जीप सीधा स्कॉट के पास रोकी और स्कॉट को भी अंदर बैठाया और जल्दी ही अब ये दोनों व्यक्ति वहां से अपनी गाड़ी लेकर सबसे पास ही के कस्बे की तरफ निकल चुके थे। जी हाँ, जैसे ये गाड़ी उस कस्बे तक पहुंची, शॉन जो कि गाड़ी चला रहा था उसके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं थी कि वो वहां से उतर कर जाके मदद मांग सके। साइड में बैठा हुआ स्कॉट, उसने बहुत हिम्मत दिखाकर गाड़ी के दरवाजा खोला, उसके गले में गोली लगी थी, उसके पीछे कमर में गोली लगी थी, फिर भी उसने अपने गले के ऊपर हाथ रखकर बहुत हिम्मत से दरवाजा खोला और बहुत ही लड़खड़ाते हुए आगे बढ़ते हुए वो पहले घर तक गया, वहाँ जाकर दरवाज़ा पीटने लगा और फाइनली सामने उस औरत ने जैसे ही स्कॉट को देखा वो चिल्लाई और मदद को बुलाया गया। स्कॉट भी नीचे ज़मीन पर गिर चुका था। उसने गिरते गिरते Dismal Creek का नाम लिया और जैसे ही पुलिस वाले यहाँ पर पहुँचे उनको ना सिर्फ यहाँ पर स्कॉट इस हालातों में मिला बल्कि उसकी जीप के अंदर शॉन भी कुछ वैसी ही हालातों के अंदर था। दोनों को ही पास ही के नज़दीकी हॉस्पिटल के अंदर भर्ती करवाया गया। अब दोनों का इलाज वहाँ पर चल रहा था, डॉक्टर सब उनको देखने वाले थे। दूसरी तरफ ये सारी चीज़ें जब देखकर पुलिस वाले ऊपर Dismal Creek की तरफ जाने लगे और उनको बीच रास्ते में वो ट्रक मिला जो बहुत तेज़ी से नीचे आ रहा था और नीचे आते आते उसका एक्सीडेंट हुआ और वो नीचे खाई में जा गिरा। उसका ड्राइवर पुलिस वालों ने उसको हॉस्पिटल के अंदर भर्ती करवा रखा है। जैसे पुलिस वालों ने उसकी गाड़ी देखी, गाड़ी के अंदर कुछ भी नहीं मिला। जब ऊपर जाकर वो कैंप साइट तलाश कर रहे थे, कैंप साइट के अंदर जब उनको वो बर्थ सर्टिफिकेट मिला था उसके ऊपर एक नाम लिखा हुआ था और ये नाम था रैंडल ली स्मिथ, जो कि एक बहुत ही खूंखार, बहुत ही बदनाम, बहुत ही बेरहम सीरियल किलर है इस पूरे Appalachian Trail का। जैसे ही ये चीज़ पुलिस वालों ने देखी, पुलिस वाले समझ चुके थे कि जो ट्रक लेकर व्यक्ति नीचे जा रहा था वो व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि रैंडल ली स्मिथ ही था और ये रैंडल ली स्मिथ कोई और नहीं बल्कि रिकी विलियम्स ही था। जी हाँ, रिकी विलियम्स, चौवन साल का वही आदमी जो अपने आप को बूढ़ा दिखाते हुए शॉन और स्कॉट की पार्टी में गया, वहाँ जाकर उनके साथ मछलियाँ खाने लगा। अपने आप को बहुत ही बेसहारा दिखा रहा था कि हाँ उसके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है, वो बहुत ज़्यादा भूखा है, उसका डॉग भी भूखा है, बट उसके माइंड में उस टाइम पर कुछ और ही चल रहा था। 1981 के अंदर भी रैंडल ली स्मिथ ने दो हाइकर्स का यहाँ पर मर्डर किया था और उसके बाद से Appalachian Trail बहुत ज़्यादा बदनाम हो गई थी क्राइम्स के लिए। अलग अलग तरीके के लोग यहाँ पर आने लगे, अपना अपना अड्डा बनाने लगे, लोग यहाँ पर किसी का भी जाते आते मर्डर कर देते। बट रैंडल ली स्मिथ को जल्दी ही गिरफ्तार कर लिया गया, उसको पंद्रह साल की सज़ा सुनाई गई और पंद्रह साल बाद जब वो रिहा हुआ, उसका अच्छा बिहेवियर देखते हुए जल्दी ही उसके पैर के अंदर जो वो ट्रेसर लगाते हैं, आपने देखा होगा कि बाहर के देशों में पैर के अंदर एक ब्रेसलेट सा बांध देते हैं जिसके अंदर लोकेशन ट्रेस होती है कैदी की, ताकि अगर वो कहीं भी जाए उसकी हरकत पुलिस वालों को पता लगती रहे कि आखिर ये व्यक्ति कहाँ पर है और क्या कर रहा है। खैर उसका ट्रेसर भी जल्दी ही वो निकाल दिया गया। अब फाइनली रैंडल स्मिथ फ्री था अपनी ज़िंदगी जीने के लिए। उन्नीस सौ छियानवे में बाहर आने के बाद तकरीबन दस सालों तक ये व्यक्ति अपने परिवार वालों के साथ बिल्कुल आराम से रहा। बट दो हज़ार छह में इसके अंदर का कीड़ा दोबारा से जागा, ये दोबारा से बाबूजी बनने निकला और बाबूजी बनने के चक्कर में वो वापस Dismal Creek आया, वही अपने पुराने घर में जहाँ पर वो महीनों महीनों तक अकेला रहा करता था। यहाँ आने के बाद उसने वापस शिकार करने शुरू किए और अब की बार ये फाइनल अंतिम शिकार होने वाले थे बेचारे शॉन और स्कॉट, दो दोस्त जो यहाँ पर अपनी छुट्टियाँ मनाने आए हुए थे। शॉन और स्कॉट का इलाज हॉस्पिटल के अंदर किया गया और फाइनली इनको बचा भी लिया गया, इनकी फुल रिकवरी हुई। बट जो गोलियां इनके शरीर में लगी थी उनको कभी भी बाहर नहीं निकाला गया, वो गोलियां आज भी शॉन और स्कॉट के शरीर के अंदर ही हैं। शॉन और स्कॉट से जब पूछा गया कि आपने जब पहली बार रैंडल स्मिथ को देखा तो आपको कैसा फील हुआ, उन्होंने कहा कि हमें बस ये एक बेसहारा आदमी सा दिखाई दिया जिसको मदद की ज़रूरत है और एज ए ह्यूमन बीइंग हमने उसकी मदद करी, बट हमें नहीं पता था कि वो हमारे ऊपर ही ऐसा कुछ करेगा। कोई व्यक्ति इतना खतरनाक कैसे हो सकता है।
जिसकी आप मदद करो और सामने बैठा हुआ वो आपको बिल्कुल लाचार सा, बेसहारा सा दिख रहा हो और एकदम से वो आपके ऊपर गोलियां चला दे, आपको कैसा फील होगा? और दूसरी बात, वो जो कैंप साइट जो जिसके अंदर से पुलिस वालों को ये सारे सामान मिला था, वो चाकू वगैरह, वो रेडियो, वो कैसेट वगैरह, वो सारी चीज़ें, वो मैप वगैरह, वो कैंप साइट किसी और की नहीं बल्कि रैंडल ली स्मिथ की ही थी। पुलिस वालों को अब बारी थी पूछताछ करने की, क्योंकि अभी भी रैंडल ली स्मिथ जिंदा था और वो हॉस्पिटल में था। जैसे ही पुलिस वाले उससे पूछताछ करने के लिए गए, बट वो अभी तक बेहोश था, उसको होश नहीं आया। चार दिन बीत चुके थे और अब पुलिस वाले समझ चुके थे कि उनको अपने सवालों का जवाब कभी मिलेगा भी नहीं। क्यों? क्योंकि चार दिनों तक इलाज चलने के बाद रैंडल ली स्मिथ ने हॉस्पिटल के अंदर ही दम तोड़ दिया और वो सारे राज जो उसके माइंड में थे, जो सिर्फ उसी को पता थे, वो उसी के साथ इस दुनिया से जा चुके थे। आज भी शॉन और स्कॉट उसी Appalachian Trail के अंदर जाते हैं, वहाँ पर हाइकिंग करते हैं और उसी Dismal Creek के अंदर जाते हैं, वहाँ पर भी हाइकिंग करते हैं, वहाँ पर अपना कैंप लगाते हैं। और जैसे वो वहाँ पर जाते हैं उनके माइंड में वो सारी यादें ताज़ा हो जाती हैं जो 2008 के अंदर उनके साथ हुआ था। खैर, आप मुझे बताइए कि आपको इसके बारे में क्या कहना है। क्या आपने कभी हाइकिंग का कोई ऐसा इंसिडेंट सुना था या फिर आपने कभी हाइकिंग की है? आप अपना एक्सपीरियंस मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं या फिर मेरे इंस्टाग्राम पर आकर बताएं। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप मुझे वहाँ फॉलो ज़रूर कर लें। वहाँ पर बने हुए ब्रॉडकास्ट चैनल के अंदर मैं सभी story से रिलेटेड बैक story फुटेज और फोटोज़ अपलोड करता हूँ, तो आपके हाथ से फॉलो बटन जरूर क्लिक हो जाना चाहिए। खैर, पिछली वीडियो का शाउट आउट अनन्या गायकवाड़ को and comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।